हेलो एवरीवन, मेरा नाम तुषार, तुषार भारद्वाज और ये आपका अपना फेवरेट चैनल science world. आज की वीडियो में हम क्लास टेंथ का जो चैप्टर है लाइट, जिस पर काफ़ी सारी Videos जा चुकी हैं। बाकी लास्ट वीडियो में हमने समझा था कि क्या रूल्स हैं इमेज फॉर्मेशन के इन केस ऑफ मिरर। लेकिन जो हमारी आज की वीडियो होगी इसमें हम क्लियर करने वाले हैं ऐसे कौन से रूल्स होते हैं इमेज फॉर्मेशन के लिए इन केस ऑफ lens. देखिए, lens दो तरह के होते हैं, कॉन्केव lens और convex lens. दोनों ही प्रकार के lens में जो रूल्स इस्तेमाल करने के बाद हम इमेज फॉर्मेशन कंप्लीट कर सकते हैं, वो सारे रूल्स हम आज की वीडियो में क्लियर करने वाले हैं। तो बिना डिले करते हुए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को क्लास टेंथ के लाइट चैप्टर के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ। देखिए, सबसे पहले तो आपको याद रखना होगा कि भाई lens जो है वो दो प्रकार के होते हैं, कॉन्केव lens और convex lens. जो कॉन्केव lens है उसमें दो रूल्स का इस्तेमाल करके आप रे डायग्राम कंप्लीट कर सकते हैं। इसी तरीके से जो convex lens होता है, convex lens में भी दो रूल्स होते हैं जिसके बेसिस पर आप इमेज फॉर्मेशन के टॉपिक को क्लियर कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लेते हैं कॉन्केव lens में कौन से ऐसे दो रूल हैं जिसका हमें इस्तेमाल करना होता है इमेज फॉर्मेशन के टॉपिक को कंप्लीट करने के लिए, या आप कह सकते हैं रे डायग्राम को कंप्लीट करने के लिए। देखिए, फर्स्ट रूल कॉन्केव lens. ये चीज़ आप याद रखिएगा कि जो कॉन्केव lens होता है इसी के लिए एक और नाम भी चलता है, और वो नाम क्या है? डाइवर्जिंग lens. क्या बोलते हैं इसको? Diverging lens. अब देखिए फर्स्ट रूल क्या होता है, जिस रूल्स की आपको जरूरत पड़ेगी इमेज फॉर्मेशन के केस में या रे डायग्राम को बनाने के लिए। फर्स्ट रूल में सबसे पहले तो आपको एक कॉन्केव lens की स्ट्रक्चर दिखानी होगी इस तरीके से। ये प्रिंसिपल एक्सिस होती है, मालूम है आपको, ये ऑप्टिकल सेंटर है। अब ये जो कॉन्केव lens है ना, इस कॉन्केव lens में जो फोकल लेंथ है वो लेफ्ट साइड होती है। ये फोकस पॉइंट, फोकस पॉइंट से ऑप्टिकल सेंटर के बीच की जो दूरी है इसको क्या बोलते हैं? Focal length. इसी को अगर आप डबल करते हैं तो आपको याद आ रहा होगा मिरर में जो हमने लास्ट वीडियो में समझा था, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको उसका लिंक मिल जाएगा अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो। उस वीडियो में हमने समझा कि भाई ये जो फोकल लेंथ है इसका हम डबल करते हैं तो सी पॉइंट बनाते थे हम, क्योंकि वो मिरर का टॉपिक था। ठीक है, याद रखिएगा मिरर वाले केस में क्या होता है एफ और उससे आगे फिर सी, लेकिन lens वाले केस में क्या करते हैं एफ और टू एफ, डबल करने पर क्या लिखा जाता है उसको टू एफ, या फिर आप F one two F one इस तरीके से भी डाल सकते हैं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। तो एफ और ओ के बीच में जो डिस्टेंस उसको क्या बोलेंगे हम, फोकल लेंथ। बाकी इसी को डबल करना है, ये मेजरमेंट बराबर रखनी है आपको। यहाँ पर तो मैंने एक अंदाजे से कर दिया है, बाकी आप स्केल से करेंगे तो एग्जैक्ट डायग्राम बनेगा। अब रूल क्या है? रूल ये है कि प्रिंसिपल एक्सिस के जब पैरेलल लाइन आती हैं जब पैरेलल लाइन आती हैं और किससे टकराती हैं, lens से। अब ये लाइन यहां से इस तरीके से बेंड हो जाती है, है ना। ध्यान से देखिए आप, ये जो जाने वाली रेज है ये ऐसे फैल रही है ना ऊपर की तरफ, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं, डाइवर्जिंग lens. इसी जाने वाली रेज को, मतलब रिफ्रैक्टेड जो रेज है, उस रेज को जब आप पीछे की तरफ मिलाते हैं तो उसे क्या बोलते हैं कि भाई फोकस की तरफ से ऐसा लगता है। तो ये तो फर्स्ट रूल कंप्लीट हुआ। अब देखते हैं second rule, B point. Concave lens बनाइए सबसे पहले तो यहां पर एक इस तरह से लाइन डालेंगे, ये ऑप्टिकल सेंटर, ये फोकस पॉइंट, जस्ट डबल करेंगे तो टू एफ। एफ और ओ के बीच के डिस्टेंस को क्या बोलते हैं, फोकल लेंथ, ठीक है। अब यहाँ पर पैरेलल लाइन नहीं डालनी है आपको, आपको आपको क्या करना है, ये जो ऑप्टिकल सेंटर है ना, ऑब्जेक्ट के हेड से रेज स्टार्ट होंगी और ऑप्टिकल सेंटर को ऐसे क्रॉस करते हुए चली जाएंगी, ठीक है। लाइन को आप स्ट्रेट डालना, थोड़ा सा स्केल से बनाएंगे तो डायग्राम बिल्कुल ठीक बनेगा। क्लियर। दो रूल का आपको इस्तेमाल करना होता है और आप रे डायग्राम कंप्लीट कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम रे डायग्राम बनाना सीखेंगे कि भाई मिरर में कैसे हम रूल्स का इस्तेमाल करके रे डायग्राम बना सकते हैं और lens के केस में कैसे हम रे डायग्राम कंप्लीट कर सकते हैं। लेकिन रे डायग्राम को बनाने के लिए जिन नियमों की जरूरत पड़ती है, अभी फिलहाल हम वो रूल्स देख रहे हैं, चाहे वो कॉन्केव lens की बात चले या convex lens की। भाई रूल्स पता होंगे तभी तो हम रे डायग्राम कंप्लीट कर पाएंगे ना, ठीक है। चलिए उस चीज़ को हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो फिलहाल ये दो रूल हैं कॉन्केव lens के केस में। सबसे पहला रूल बिल्कुल ईजी है, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लाइन आती है, टकराकर lens से वापस तो आएंगी नहीं क्योंकि ये lens है, मिरर नहीं है, पॉलिशिंग थोड़ी ना है इसके अंदर, तो ये lens को क्रॉस कर जाती हैं, ऊपर की तरफ फैला देता है, इसलिए हम इस lens को क्या बोलते थे कि भाई ये डाइवर्जिंग lens है, ठीक है ना। और सेकंड रूल क्या है कि ऑब्जेक्ट के हेड से रेज स्टार्ट होती हैं, ऑप्टिकल सेंटर को ऐसे क्रॉस करते हुए चली जाती हैं। इन दो रूल के बेसिस पर आप सारे डायग्राम कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। इमेज फॉर्मेशन का टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा आपको अगर आपने ये दो रूल ध्यान रखे। अब आते हैं नेक्स्ट सेकंड पर, convex lens, जिसको हम कन्वर्जिंग lens कहते हैं, उसमें क्या रूल्स हैं इमेज फॉर्मेशन के लिए। convex lens, नेक्स्ट हमारा है convex lens, और convex lens के लिए दूसरा नाम क्या होता है, कन्वर्जिंग lens. कन्वर्जिंग lens, क्योंकि जितनी भी रेज होती है ना उन सभी को कन्वर्ज कर देता है, एक पॉइंट पर मिला देता है, इसलिए हम इसे क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग lens कहते हैं। यहां पर भी आपको दो रूल देखने को मिलेंगे। नंबर फर्स्ट, ये आपने ऐसे सबसे पहले तो क्या करना होता है, convex lens की ऐसे शेप बना देनी है, ठीक है। और उसके बाद प्रिंसिपल एक्सिस आप डालेंगे तो ये जो सेंटर पॉइंट है इसको हम क्या बोलते हैं, ऑप्टिकल सेंटर। यहाँ पर ये फोकस पॉइंट और यहाँ पर ये भी फोकस पॉइंट। अब आप सोचेंगे कि भाई एक्चुअल फोकस कौन सा है इसका, है ना, तो वो राइट साइड वाला होता है, ये ध्यान रखना है आपको। नेक्स्ट डबल करेंगे आप टू एफ, इसको आप एफ डैश करके डाल सकते हैं, एफ डैश डाल देते हैं इसको। नेक्स्ट टू एफ डैश, ठीक है। एक्चुअल में फोकल लेंथ हमें इस ये लेनी चाहिए या ये, अगर आपको इसमें कंफ्यूजन है तो बिल्कुल क्लियर आंसर है, convex lens के केस में जो राइट साइड वाली फोकल लेंथ होती है वही आपको कंसिडर करनी है। तो अगर आपको जैसे न्यूमेरिकल्स में ज़रूरत पड़ती है कि भाई फोकल लेंथ आपको कुछ दी हुई है, 20 सेंटीमीटर फोकल लेंथ है convex lens की, तो प्लस लें या माइनस, तो बहुत ईजी तरीका है, राइट साइड में है ना फोकल लेंथ, तो इसलिए आप क्या लेंगे, उसको पॉजिटिव लेंगे। क्लियर। चलिए वो भी देखेंगे न्यूमेरिकल्स जब हम प्रैक्टिस करेंगे उसकी। तो फिलहाल आपको याद रखना है कि convex lens बना देना है और एक प्रिंसिपल एक्सिस थोड़ा सा उसको लेवल कर देना। नेक्स्ट फिर क्या होता है, सबसे पहला रूल, प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लाइन आती है, lens से टकराती हैं, टकराने के बाद फोकस पॉइंट से ऐसे पास आउट हो जाती हैं, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट रूल कंप्लीट हो गया। सिंपल है, बहुत ईजी है। ये मत सोचिए आप कि भाई इमेज तो बनी नहीं यहाँ पर, ये इमेज का टॉपिक नहीं चल रहा है, यहाँ पर टॉपिक चल रहा है कि वो नियम, वो रूल्स जिसका हम इस्तेमाल करने के बाद किसी ऑब्जेक्ट की इमेज कहाँ बननी चाहिए ये समझ सकते हैं। बहुत आसान टॉपिक है, लेकिन बस आपको क्या करना है, जिस समय जो टॉपिक चल रहा है उसको 100% क्लियर करके चलना है। जो टॉपिक नहीं हुआ है उसके बारे में नहीं सोचना है, क्योंकि उससे फिर क्या ना कंफ्यूजन हो जाता है और जो चल रहा होता है टॉपिक वो भी अच्छे से समझ में नहीं आता है। तो सिंपल है, फर्स्ट रूल। सेकेंड रूल देखिए आप, ये भी बहुत ईजी है। सबसे पहले तो आपको क्या करना है, convex lens की एक ऐसे शेप बना देनी है। नेक्स्ट प्रिंसिपल एक्सिस डालनी है, ये आपका ऑप्टिकल सेंटर हो गया। यहाँ पर आप ऐसे फोकल लेंथ दिखा दीजिए, है ना, फोकल लेंथ, ये फोकस पॉइंट बोलते हैं इसको। ये आपका टू एफ हो जाएगा। इसी तरीके से स्केल से आप मेजरमेंट करेंगे तो एफ डैश और लगभग यहाँ पर बैठेगा ये टू एफ डैश, ठीक है। अब सेकंड रूल क्या होता है, पैरेलल लाइन नहीं आएंगी, वो तो फर्स्ट वाले रूल में थी, है ना। तो सेकंड वाले रूल में क्या होगा, ऑब्जेक्ट के हेड से रेज आएंगी और ऑप्टिकल सेंटर को ऐसे क्रॉस कर जाएंगी, सिंपल, बिल्कुल इजी। और दोनों रूल्स का आप इस्तेमाल करेंगे तो इमेज फॉर्मेशन का टॉपिक भी आपका क्लियर हो जाएगा, बहुत आसानी से क्लियर होगा।
तो आई थिंक आपको आज की वीडियो में जो हमने रूल समझे, हमने चार रूल को डिस्कस किया है ना, एक बार रिवाइज कर लेते हैं। चार रूल कौन कौन से, कि भाई कॉन्केव lens में दो रूल होते हैं और convex lens में भी दो रूल होते हैं। कॉन्केव lens में सबसे पहला रूल हमने क्या देखा कि भाई पैरेलल लाइन आती है प्रिंसिपल एक्सिस के, ठीक है, और कॉन्केव lens से जब वो टकराती है तो ऊपर की तरफ चली जाती हैं, ठीक। कॉन्केव lens में फोकल लेंथ किस साइड होती है, लेफ्ट साइड, माइनस में लेते हैं हम उसको हमेशा, वो हम न्यूमेरिकल्स में भी पॉइंट्स को क्लियर करेंगे। फर्स्ट रूल क्लियर हुआ। सेकंड रूल हमने क्या डिस्कस किया कि ऑब्जेक्ट के हेड से रेज आएंगी और ऑप्टिकल सेंटर को क्रॉस करते हुए चली जाएंगी। ये कॉन्केव lens के दो रूल खत्म हो गए। सेकंड हमारा lens आया convex lens, जिसको हम क्या बोलते हैं, कन्वर्जिंग lens. क्यों कहते हैं कन्वर्जिंग? क्योंकि जितनी भी रेज आती है ना convex lens पर, वो टकराती है, टकराकर एक पॉइंट पर मिल जाती है, कन्वर्ज कर देता है रेज को, इसलिए इसको कन्वर्जिंग lens कहते हैं, ठीक है। अब इसमें दो रूल क्या क्या थे? फर्स्ट रूल कि भाई पहले आप lens बनाइए, प्रिंसिपल एक्सिस डालिए और प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल लाइन आएंगी, टकराएंगी lens से, टकराने के बाद फोकस से पास आउट हो जाती हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो फोकल लेंथ होती है वो राइट साइड में होती है, इसलिए हम इसको क्या लेते हैं, हमेशा पॉजिटिव लेते हैं। सेकंड रूल क्या होता है कि ऑब्जेक्ट के हेड से रेज आती हैं, ऑप्टिकल सेंटर से क्रॉस कर जाती हैं, इस तरीके से। बहुत ईजी है। तो दो रूल आपने convex lens में याद रखने हैं और दो ही रूल आपको याद रखने होंगे कॉन्केव lens में। अब आज की वीडियो में तो हमने रूल्स को क्लियर कर लिया lens के केस में। नेक्स्ट वीडियो में हम समझेंगे कि कैसे हम रूल्स का इस्तेमाल करने के बाद रे डायग्राम के टॉपिक को कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आपको दिया जाता है क्वेश्चन में कि ऑब्जेक्ट प्लेस है एट सी मिरर के केस में, तो कॉन्केव मिरर आपको बोला गया, तो कैसे ऑब्जेक्ट अगर सी पर खड़ा हुआ है तो इमेज कहाँ बनेगी, रूल्स कैसे हम इस्तेमाल करेंगे, कैसे अप्लाई करेंगे, तो ये सारी चीजें समझेंगे। मिरर के टॉपिक को भी क्लियर करेंगे और lens के टॉपिक को भी, ठीक है। तो रे डायग्राम का टॉपिक हम क्लियर करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में। और आज के वीडियो में हमने सारे रूल्स पढ़े। सबसे पहले आप रूल्स को रिवाइज कर लेना, ठीक है, lens वाले भी, और लास्ट वीडियो के जो हमारे मिरर के टॉपिक से रिलेटेड जो रूल्स थे उनको भी। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में रे डायग्राम के टॉपिक के साथ।